Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज मैं जो रिक्वायरमेंट की बात करना चाह रहा हूँ वो निकाली गई है रेलवे की तरफ से। रेलवे की नॉर्दर्न रेलवे डिवीजन से वैकेंसीज आउट की गई है। ये पैरामेडिकल स्टाफ हो गया और नर्स Superintendent की वेरियस पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है। तो जो ये जो वैकेंसीज आउट की गई है ये टोटली आपका जो होगा बिना एग्जाम्स का सिलेक्शन होने जा रहा है guys, because corona virus pandemic के कारण जहाँ की हेल्थ सेक्टर में यहाँ पर जितने भी पोस्ट यहाँ पर रिक्वायरमेंट है रिक्त है, यानी फिल करने के लिए इसको अर्जेंट रिक्वायरमेंट निकाली गई है। और यहाँ पर बिना एग्जाम्स का आप मैंने पहले भी बताया कि सिलेक्शन होगा टोटली वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू, जो कि आपको वीडियो कॉल के जरिए, अदरवाइज जो भी कैंडिडेट यहाँ पे इंटरेस्टेड है वहाँ पे जा भी सकते हैं प्लेस में और इंटरव्यू अपना दे सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं कितनी पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है और एज लिमिट वगैरह, सैलरी क्या रहने वाला है, कब आपका इंटरव्यू डेट और इसका फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। जितने भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा। Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज मैं जो रिक्वायरमेंट की बात करना चाह रहा हूँ वो निकाली गई है रेलवे की तरफ से। रेलवे की नॉर्दर्न रेलवे डिवीजन से वैकेंसीज आउट की गई है। ये पैरामेडिकल स्टाफ हो गया और नर्स Superintendent की वेरियस पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है। तो जो ये जो वैकेंसीज आउट की गई है ये टोटली आपका जो होगा बिना एग्जाम्स का सिलेक्शन होने जा रहा है guys, because corona virus pandemic के कारण जहाँ की हेल्थ सेक्टर में यहाँ पर जितने भी पोस्ट यहाँ पर रिक्वायरमेंट है रिक्त है, यानी फिल करने के लिए इसको अर्जेंट रिक्वायरमेंट निकाली गई है। और यहाँ पर बिना एग्जाम्स का आप मैंने पहले भी बताया कि सिलेक्शन होगा टोटली वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू, जो कि आपको वीडियो कॉल के जरिए, अदरवाइज जो भी कैंडिडेट यहाँ पे इंटरेस्टेड है वहाँ पे जा भी सकते हैं प्लेस में और इंटरव्यू अपना दे सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं कितनी पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है और एज लिमिट वगैरह, सैलरी क्या रहने वाला है, कब आपका इंटरव्यू डेट और इसका फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। जितने भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा।
और एक बात गाइस, अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें गवर्नमेंट जॉब की इसी तरह पल पल की अपडेट पाने के लिए।
गाइस, आप देख सकते हैं Official website पे ही अनाउंसमेंट की गई है। ये Official Notification एक्चुअली आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। लास्ट डेट इसका 26 अप्रैल रखा गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके हम देख लेते हैं। तो ये रहा गाइस Official Notification, आप देख सकते हैं नॉर्दर्न रेलवे जो डिवीजन है आपका मुरादाबाद डिवीजन से वैकेंसीज आउट की गई है। और ये नोटिफिकेशन जो आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा टोटल आपका वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू यहाँ पर सिलेक्शन होगा, कोई भी आपका एग्जाम्स नहीं होगा, ना ही आपका यहाँ पर एग्जाम्स फी लगने वाला है। और ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब होता है गाइस, टोटली थ्री मंथ का आपका कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे लिया जाता है। उसके बाद आपको सर्टिफिकेट देखिए, अदरवाइज इस पर पेंडेमिक ऐसा ही बना रहा तो आपको यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट आपका बढ़ा भी दिया जा सकता है। तो चलिए यहाँ पे पोस्ट देख लेते हैं। सबसे पहले नर्सिंग Superintendent की पोस्ट है। यहाँ पे वैकेंसीज टोटल आप देख सकते हैं जो general quota wise totally divide की गई है और सी वन के लिए वैकेंसीज है, यहाँ पर देख सकते हैं मेडिकल कैटेगरी वाइज। और एज आपका 20 से 40 ईयर के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। और यहाँ पर टोटली जो होगा क्वालिफिकेशन की जो बात करें तो थ्री इयर्स का आपका कोर्सेस होना चाहिए जनरल नर्सिंग में, और मिडवाइफ में है तो बेटर है। फिर आपका बीएससी नर्सिंग है तो भी आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट पोस्ट है यहाँ पर जो वैकेंसीज निकाली गई है वो आपका यहाँ पर है नर्सिंग Superintendent को लिए, ये फ्रॉम ओपन मार्केट के लिए वैकेंसीज है। और यहाँ पर जो सैलरी डिवाइड की गई है आप देख सकते हैं चौवालीस हज़ार नौ सौ के करीब आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। और इनकेस रेलवे बोर्ड में आपका देख सकते हैं पैरामेडिकल स्टाफ है तो यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, यानी कि ये पोस्ट उन्हीं के लिए एलिजिबल है जो कि वहाँ पे पहले मतलब एम्प्लॉय हैं रेलवे का तो ही अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर अप्लाई आप नहीं कर सकते हैं। और बेसिक पे ग्रेड पे वगैरह क्या रहने वाला आप इसको देख सकते हैं, लेकिन इस वैकेंसीज में सभी कोई अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, ऐसा कोई नहीं रखा गया, रूल्स यहाँ पर नहीं है। तो चलिए, और ऐसी बात नहीं है, ये जितने भी कैंडिडेट हैं S T S C O B C हैं तो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा सिमिलर गवर्नमेंट जॉब के अनुसार यहाँ पर टोटली मेंशन है। यहाँ पर कुछ एक्सपीरियंस क्राइटेरिया दिया गया, आप देख सकते हैं वर्क वर्क एक्सपीरियंस कैटेगरी ये है, category B and category C में क्या होना चाहिए, BSc plus MSc nursing है छः इयर्स का। नेक्स्ट आपका जीएनएम पोस्ट प्लस बीएससी है 5.5 इयर्स का, अदरवाइज जीएनएम है तो 3.5 इयर्स का। इसमें आपको क्या क्या यहाँ पर रखना होना चाहिए आपका एक्सपीरियंस, तो ही आप एलिजिबल है, ऐसी बात नहीं है आपका एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज जिन किन्हीं का एक्सपीरियंस है तो आपको ज़्यादा यहाँ पे प्रेफरेंस देखने को मिल सकता है। और इसकी एप्लीकेशन की बात करें गाइस तो इसका एप्लीकेशन आपको ऑफलाइन फॉर्म इसको प्रिंट आउट निकाल के इसको टोटली फिल करके और डॉक्यूमेंट्स कैरी करके इसके ऑफिशियल जो ईमेल आईडी है ये देख सकते हैं, इस ईमेल आईडी में आपको सेंड करना है एनेक्सर, ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ। एनेक्सर भी जो कि कास्ट सर्टिफिकेट है उनको भी बनवा सकते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद टेंथ ट्वेल्थ का ग्रेजुएशन का जितने भी आपके पास क्वालिफिकेशन डिटेल्स है इसको यहाँ पर आपको स्कैन करके भी आपको भेजना है, जो कि आपको 26 अप्रैल से पहले इसको भेज देना है, 6 बजे से पहले, याद रखिएगा ये लास्ट डेट आपका 26 अप्रैल तक है। और मैं वॉक एन इंटरव्यू डेट बता दूं तो प्लेस आप देख सकते हैं डीआरएम ऑफिस है, देख सकते हैं कॉन्फ्रेंस हॉल है Northern Railway मुरादाबाद में, आप यहां पे पहुंच सकते हैं तो बेटर है, अगर आप नज़दीक है तो पहुंच जाइए, अदरवाइज जो कैंडिडेट यहां पर नहीं पहुंच सकते हैं वो जूम व्हाट्सअप कॉल के ज़रिए जो कि यहाँ पे कॉन्फ्रेंस के द्वारा उससे इंटरव्यू लिया जाएगा, तीस अप्रैल को लिया जाएगा। याद रखिएगा जो टाइम आप देख सकते हैं दस बजे से लेकर चार बजे के बीच आपका इंटरव्यू डेट और टाइम यहाँ पर दिया गया है। और जो भी कैंडिडेट हैं आप व्हाट्सअप पे अगर वीडियो कॉल के ज़रिए अगर आप कर रहे हैं, अदरवाइज़ कोई यहाँ पर जा रहे हैं तो याद रखिएगा जितने भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और एप्लीकेशन, आपका जो ओरिजिनल एप्लीकेशन आप फिल कर रहे हैं उसको साथ में लेकर बैठना है, अगर जा रहे हैं तो साथ में लेकर जाना है। और टोटल दो कॉपी यानी सभी डॉक्यूमेंट्स का दो कॉपी जेरोक्स उसमें सेल्फ अटेस्टेड आपका होना चाहिए गाइस। यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन आपको मिल जाएगा, इसको आप रीड कर सकते हैं, नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, क्या क्या है आप इसको देख लीजिएगा जो कि वहाँ पर मांगा जाएगा। तो गाइस ये रहा आपका फॉर्म, इसको प्रिंट आउट कर लीजिएगा और इसको टोटली फिल कर लेना। देख सकते हैं यहाँ पे फोटो चिपका देना है और जनरल जनरल इन्फॉर्मेशन आपको फिल करना है, ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम आपको नहीं आना चाहिए। यहाँ पे पोस्ट आपको रिक्वायर्ड कर देना, आपकी पोस्ट क्या है क्वालिफिकेशंस में मैंने पहले भी बता चुका हूँ, यहाँ पर आप देख लीजिएगा आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, देख सकते हैं। इसी के अनुसार आपको यहाँ पे फिल करना है डायरेक्टली।
और ये टोटली फिल कर लीजिएगा, एजुकेशनल को है। फिर यहाँ से नीचे आप सिग्नेचर कर लीजिएगा, डेट एंड प्लेस लिख दीजिएगा, इसको स्कैन कर लेना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे एनेक्सर भी है, इसमें भी वॉक इन इंटरव्यू में आपको ले जाना है और इसको ले जाकर बैठना है। तो अगर आप जा रहे हैं तो इसको टोटली ले जाना है। डॉक्यूमेंट आप देख सकते हैं क्या क्या ले जाना है, पे टिक लगाइएगा सिंपली। और एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे आपको टिक लगाना है, कितना ईयर कितना मंथ है, कास्ट सर्टिफिकेट है तो यस करना है। पेन आधार जो भी है साथ में लेकर बैठना है। अगर आप वीडियो कॉल के ज़रिए कर रहे हैं तो इसको भी आपको दिखाना पड़ेगा। और यहाँ पे सिंपली डिक्लेरेशन कर दीजिएगा, नेक्स्ट डेट एंड प्लेस, और यहाँ पे सिंपली आपको जो है सिग्नेचर करके इसको भी स्कैन कर लेना। अदरवाइज याद रखिएगा इसको इसने स्कैन करके आपको सेंड करना है, जो कि Official Email है। और ऐसा कीजिएगा एक ही पीडीएफ में आपका टोटली आ जाए, इस तरह से आपको स्कैन करना है। जैसे कि जितने भी सारे डॉक्यूमेंट्स है उसको आप स्कैन कर लीजिएगा, कैम स्कैनर डाउनलोड करके और ऑल पीडीएफ करके इसको सेंड कर दीजिएगा ईमेल आईडी में। तो फुली गाइस आपको जितने भी यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस थे मैंने केयरफुली बता दिया आपको। I hope आपको समझ आ चुका होगा। फिर भी कहीं आपको डाउट लगे तो आप कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और जो कैंडिडेट हैं ज़रूर इस पर अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी आप सबके लिए। और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी लाइक कर अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इसी तरह गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।